सो, इसमें बेसिकली हम दो टॉपिक्स को कवर करेंगे, एक ATP SYNTHASE के स्ट्रक्चर को, इसके फंक्शन को, ये काम कैसे करता है, एटीपी सिंथेसिस कैसे होती है, और साथ ही साथ chemosmotic theory को, क्योंकि वो भी इसके साथ रिलेट करती है। ठीक है, पहले हम क्या करते हैं, chemosmotic theory को देख लेते हैं। ठीक है, chemosmotic theory क्या है? Chemosmotic theory बेसिकली मिचेल ने 1961 में दी थी। इसके अकॉर्डिंग ये है कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट जो है वो बेसिकली रेस्पिरेटरी चेन में एक प्रोटॉन ग्रेडियंट यानी एक फ़र्क, एक डिफरेंस क्रिएट करते हैं। अब इस डिफरेंस की वजह से ही एनर्जी जनरेट होती है। डिफरेंस बहुत आसान सी बात है कि जो चेन है वो एक प्रोटॉन डिफरेंस यानी ग्रेडियंट काज करती है, जिसकी वजह से एटीपी की चेन जनरेट होती है, एटीपी जनरेट होती है। क्यों जनरेट, कैसे जनरेट होती है वो देखते हैं। ग्रेडियंट वैसे कैसे जनरेट करता है, ये एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वाली बात है। देखिए ना, एक जगह पे चढ़ाई है और एक जगह पे थोड़ी नीचाई है, एक ऊंची है एक थोड़ा नीची है जगह, तो पानी, पानी जो है फ्लो करेगा ऊंची से नीचे की तरफ। ठीक है, बिल्कुल वही कंसेप्ट है कि एक जगह पे उनकी कंसंट्रेशन ज़्यादा है, एक पे कम है, तो कम से ज़्यादा से कम की तरफ ट्रेवल करेगा ये प्रोटॉन का एक सिलसिला जो होएगा एक चेन पे। ठीक है, जिसकी वजह से एटीपी प्रोड्यूस होती है। आपको पता है ये सपोज एक सेल है, सेल के सेल सबसे बाहर जो है आउटर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन होती है, फिर आती है इंटरमेम्ब्रेनस स्पेस आईएमएस, फिर आती है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन, और दरमियान में पड़ी हुई होती है मैट्रिक्स। अब जो कम्प्लेक्सेस हमने पढ़े, चार के चार कम्प्लेक्सेस, उनमें से आपको पता है दूसरा तो कम्प्लेक्स करते ही नहीं है पंप, बाकी तीन करते हैं। ठीक है, ये पंप करते हैं into the, from matrix row into the intermitochondrial space. इसमें यहां से इस जगह से पंप करते हैं इस स्पेस के अंदर। ठीक है, अब स्पेस में चले गए प्रोटॉन पंप की हेल्प से। ओके, अब ये जो स्पेस है बेसिकली इम्परमिएबल है, यहां से आएंगे लेकिन जा कहीं नहीं सकेंगे। अब ऑब्वियसली यहां से पंप होते जा रहे हैं, यहाँ पे अक्यूमुलेट होते जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा आगे, पहले कम थे अब ज़्यादा हो गए। तो अब ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पे एक डिफरेंस क्रिएट हो गया, यहाँ पे ज़्यादा हो गए, यहाँ पे कम हो गए। ठीक है, एक ग्रेडियंट सा डेवलप हो गया। ये ग्रेडियंट को ही यूज करता है सेल एटीपी की सिंथेसिस के लिए। ठीक है, यही बात मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था पहले भी। ओके, ये बात आपको समझ में आ गई। उसके बाद हम करते हैं डिस्कस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को, जो कि है ATP SYNTHASE। अब इसका क्वेश्चन कैसे आता है? क्वेश्चन इस तरह से आता है, what is the structure and the function of complex five या ATP SYNTHASE या F naught F one F naught ATP synthase. Different तरह से क्वेश्चन आता है। अच्छा, लिखा कहाँ पे अच्छा हुआ है? क्वेश्चन is that Harper पे, यहाँ पे भी अच्छा लिखा है, लेकिन आपने टू द पॉइंट बात लिखनी होती है। 2.5 मार्क का क्वेश्चन आता है, बहुत ज़्यादा डिटेल लिखी होती है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिटेल है और ये समझ नहीं आती बात की, वहाँ पे आपको अच्छे से समझ में आती है और सादा लफ्ज़ों में लिखी हुई है।
इसके सी रिंग जो है, वर्टिब्रा जो है, वो बेसिकली कितने होते हैं, एट होते हैं, और ये एट प्रोटॉन को पंप करते हैं, ठीक है। और at a time three adenosine यानी एडीपी को ये इंट्रैप करते हैं थ्री बीटा सेल्स। अब होता क्या है, exact structure in a sequence देखते हैं। Okay okay so first of all ये फिगर आपको समझनी पड़ेगी। अच्छा, इसमें दो जो है वो बेसिकली आपके पास कम्प्लेक्सेस होते हैं, F one, F one, F zero या एफ नॉट और एफ वन। ओके, जो एफ वन है इसके पास एट सी रिंग्स होती हैं, ठीक है, और एक एक्सिस होता है जिसे हम गैमा एक्सिस कहते हैं। और यहाँ पे एफ नौ, एफ वन में ये एफ नॉट है पूरे का पूरा, ठीक है, ये पूरे का पूरा एफ वन है। इसमें थ्री अल्फा सब यूनिट होते हैं, थ्री बीटा होते हैं और वन सिग्मा सब यूनिट होता है। अब होता ये है कि प्रोटॉन यहाँ से पंप होके सी से ऊपर जाते हैं, ठीक है। अब ये जो सब यूनिट्स हैं ये बेसिकली मूव नहीं करते, लेकिन जो गैमा है ये देखेंगे रोटेट करता है, स्क्वीज करता है। इसकी रोटेशन की वजह से और ये इनके रोटेट ना करने की वजह से अंदर एटीपी जो बन रही होती है वो स्क्वीज होती है। बनती कैसे है ये देखते हैं। ये जो थ्री बीटा है ये एक टाइम में थ्री एडीपी को एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है, उनको लेते हैं, लेके तीन एटीपी एट अ टाइम बना के बाहर भेजते हैं। अब बाहर कैसे भेजते हैं, ये तो मूव ही नहीं कर रहे। बेसिकली ये जो अंदर गैमा एक्सिस है ये मूव करता है, ये स्क्वीज करवाता है, ये रोटेट करता है। रोटेशन की वजह से यहाँ पे एटीपी स्क्वीज होते हैं। At a time three ATP produce होते हैं और थ्री ही एक्सेप्ट होते हैं, थ्री एडीपी, क्योंकि तीन बीटा सब यूनिट हैं, ठीक है। ये एमसीक्यू और एससीक्यू में पूछा जाता है। आपने इसी तरह लिखना है, इसके कितने कम्प्लेक्स हैं, ड्रॉ भी ऐसे ही करना है और किस तरह से ये होता है। एक वर्ड अगर आप लिख देंगे तो आपका बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। वो लिखेंगे आप वर्ड कि बाइंडिंग चेंज मैकेनिज्म के थ्रू ये सारा कुछ होता है। किसके थ्रू? बाइंडिंग चेंज मैकेनिज्म के थ्रू ये लिख देंगे। और अगर आपको थोड़ी थ्योरी समझ में नहीं आ रही है या थोड़ा क्वेश्चन लंबा आ गया तो ये थ्योरी अगर आप पढ़ लेंगे तो आपके बहुत सारे एमसीक्यू और एससीक्यू पॉइंट क्लियर हो जाएंगे। ओके, ये था कि आपने बेसिकली करना कैसे है इन दोनों टॉपिक्स को कवर, ठीक है। सो इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।